सेक्स करते वक्त कितना टाइम लगना चाहिए? बहुत से लोगों का यह प्रश्न है और इसके ऊपर जितना गहरा ये प्रश्न है उतनी ही गहरी भ्रांतियां। कोई कहता है चालीस मिनट, कोई कहता है एक घंटा, कोई कहता है दो घंटे, कोई कहता है ऐसे सेक्स करो कि वीर्यपात ही नहीं होना चाहिए, और कोई कहता है पंद्रह मिनट भी इनफ है, और कोई कहता है पाँच मिनट भी बहुत है। तो लोग इसमें बहुत भ्रमित है, किसी को भी सही जानकारी नहीं और कोई सही जानकारी दे नहीं रहा। उल्टा जितनी भी गंदी किताबों से नॉलेज इकट्ठी की हुई है, इधर उधर से दोस्तों यारों मित्रों से नॉलेज इकट्ठी की हुई है, सारी नॉलेज भी भ्रमित करने वाली, क्योंकि ना तो कोई गुरुजन समझाने वाले हैं, ना माँ बाप समझाने वाले हैं, ना टीचर समझाने वाले हैं, ना कोई अपना है जो बुद्धि दे दे। यहाँ तक कि अपने बड़े बुजुर्ग भी इसके बारे में कोई ज्ञान नहीं देते, और जो भी ज्ञान है वो कच्चा पक्का ज्ञान है, इधर उधर से जानकारियां इकट्ठी की गई हैं, ऑथेंटिकेटेड कुछ भी नहीं, कोई समझाने वाला नहीं। और डिपेंड ये करता है कि हर आदमी की सेक्स पावर अलग-अलग है, तो timing भी अलग-अलग होगी, ड्यूरेशन भी अलग-अलग होगी। तो उससे क्या होता है, ये लगता है कि अदद ड्यूरेशन क्या है, राइट ड्यूरेशन क्या है, करेक्ट timing क्या है, क्या मैं पूरा मर्द भी हूं या नहीं हूं, कहीं ये तो नहीं कि कल को शादी करा लूं और बीवी के सामने नजरें झुका के चलना पड़े, कल को ये तो नहीं कि मेरी बीवी मुझसे तृप्ति ना हो, वो दूसरों की तरफ झांके, मेरा पार्टनर मेरे से सेटिस्फाइड ना हो। तो ये लोगों के दिमाग में भ्रम है और वो ये लगे हैं उसको बढ़ाने के लिए, यहाँ तक के लिए उसको रोकने के लिए पता नहीं कितने प्रयत्न करते हैं, किस किस तरह की दवाइयाँ, कैप्सूल, गोलियाँ खाते हैं और बाद में अपने शरीर को ख़राब कर लेते हैं। तो एक्चुअल में उन्हें कोई समझाने वाला नहीं है। इसलिए आज मैं आपको खुलकर समझाने वाला हूँ कि सेक्स का टाइम कितना होना चाहिए। सबसे पहले आप इस बात को समझ लें कि जो भी किताबी ज्ञान आपने कच्चा पक्का प्राप्त किया है वो कचरा है, कचरा। उस कचरे को फेंक दें, गलत कचरे पर यकीन ना करें। आप क्यों नहीं अपने पार्टनर से पूछ लेते कि क्या मैं आपको संतुष्ट कर पाता हूं, क्या आपको तृप्ति मिलती है, are you satisfied with me, आप कैसा महसूस करती हो। आप क्यों नहीं अपने पार्टनर की आंखों में झांकते, उसके चेहरे पे झांकते, क्या उसकी संतुष्टि आपको उसके चेहरे पर नज़र नहीं आती, क्या उसके हाथ पैर ढीले नहीं पड़ जाते, क्या वो शांत नहीं हो जाती, क्या वो तृप्त नहीं हो जाती, क्या वो पूरी तरह से फुली सेटिस्फाइड नहीं हो जाती, क्या जब आप सेक्स करते हैं उसके बाद उसके चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं आ जाती, रौनक नहीं आ जाती, चेहरे पे नूर लालिमा नहीं आ जाती, वो कस के आपको और गले नहीं लगा लेती, या ऐसे नहीं कहती कि उसकी शक्ल देखकर आपको ऐसे नहीं लगता कि जैसे प्यार की बरसात में वो नहा गई हो। तो बस अगर आपने ये कर दिया, अगर ये संतुष्टि दिला दी, तो टाइम मैटर ही नहीं करता, मेन संतुष्टि मैटर करती है। अगर आपका पार्टनर तृप्त है तो आप पूरे मर्द हो, अगर आपका पार्टनर तृप्त नहीं है तो आप पूरे मर्द नहीं हो, आपके अंदर कमजोरी है, आपके अंदर कमजोरी है। कमजोरी मतलब कम जोर, आपका जोर कम लगा है, आपके अंदर उतना जोर नहीं है जितने जोर की उसको जरूरत है। और timing वैल्यू नहीं रखती। timing चाहे पाँच मिनट लगे, चाहे दस लगे, चाहे पंद्रह लगे, चाहे बीस लगे, चाहे आधा घंटा लगे, चाहे चालीस मिनट लगे और चाहे दो घंटे लगे, बात उसकी है ही नहीं। बात तो पार्टनर की तृप्ति की है। क्योंकि जो सेक्स वर्ड है, अगर आप इसे हिंदी में समझें तो उसे बोलते हैं संभोग। वो भोग जो दोनों ने मिलकर किया। होता क्या है कि लोग हैंड प्रैक्टिस करके भी तो अपने आप को तृप्त कर लेते हैं, तो आदमी की तृप्ति मैटर नहीं करती है, मेन मैटर आपके पार्टनर की तृप्ति करती है। और अगर वो तृप्त है तो आप पूरे मर्द हो, अगर वो तृप्त नहीं तो आप पूरे मर्द नहीं। तो अगर आप ये समझना चाहते हो कि आप पूरे मर्द हैं या नहीं, या सेक्स timing क्या होनी चाहिए, तो उसका सबसे बड़ा इंडिकेटर, उसको सबसे ज़्यादा अच्छे से बताने वाला आपका पार्टनर है। या आपके अंदर इतनी समझ होनी चाहिए कि आपको उसका चेहरा बिना बोले पढ़ ले, उसके चेहरे की मुस्कुराहट, उसके चेहरे की स्माइल, उसकी तृप्ति, उसकी आपकी सेवा करना। जब एक स्त्री पुरुष से पूरी तरह से सेटिस्फाइड होती है तो वो उसको पलकों पे बिठा के रखती है, वो उसके दिल पे राज करता है। वो व्यक्ति वो यहाँ तक जलती है कि मेरे पति की तरफ कोई देख भी ना ले, ये मेरी कीमती चीज है, इसे कोई चुरा कर ना ले जाए। वो अपने पति को इसीलिए ज़्यादा प्रोटेक्ट करती है। और जो औरतों को पति पूरी तरह से संतुष्ट नहीं कर पाते, वो औरतें भी पति की पूरी परवाह नहीं करती, क्योंकि धीरे धीरे वो देख लेती हैं कि इसमें दम नहीं है, ये बंदा ही कमज़ोर है, इस ये मुझे संतुष्ट नहीं कर पाता। आप timing timing का रोना लेकर बैठे हुए, तृप्ति तृप्ति का रोना लेके बैठो कि तृप्ति करवा पाता हूं या नहीं करवा पाता हूं, स्त्री को संतुष्ट कर पाता हूं या नहीं कर पाता हूं। पाँच मिनट में भी स्त्री तृप्त हो सकती है। आपके अंदर जोर होना चाहिए, आपके अंदर दम होना चाहिए, आपके अंदर इतनी शक्ति होनी चाहिए कि स्त्री प्यार की बरसात में प्यार से नहा जाए, वो खुश हो जाए, उसको महसूस हो कि वाह क्या बात है, क्या बंदा है, क्या दम है। तो क्या आप में वो दम है कि आप औरत को तृप्त कर पाओ? सेक्स का मकसद क्या?
सेक्स किया किस लिए जाता है? एक ही मकसद है, दोनों को तृप्ति, शरीर से आत्मा तक तृप्ति, अंग अंग रुआ रुआ खुश हो जाना, मन शांत, शरीर बिल्कुल काम, अंदर तक रिलैक्स, पूर्ण रिलैक्स। दुनिया का कोई भी नशा कर लो, उसमें वो मजा नहीं है जो सेक्स के अंदर है। दुनिया के सारे नशे तक लोग शराब पीते हैं, स्मैक पीते हैं, गुटखा खाते हैं, सिगरेट पीते हैं, दुनिया भर के नशे करते हैं, लेकिन उनको वो आनंद नहीं आ पाता जो आनंद हमें सेक्स के अंदर महसूस होता है। उस पूर्ण आनंद को महसूस करने का नाम है सेक्स करना, संभोग करना। वो भोग जिसमें दोनों एक ही टाइम पर खारिज हों, पति पत्नी, आपका पार्टनर, पूरी तरह से दोनों एक ही समय पर एक साथ संकलित हों, दोनों का शरीर एकदम ऐसे शांत, अपनी पूरी जो नसों की कसावट है उसको ढीला छोड़ दें, आपकी रूह तक उसका असर पहुंच जाए, आपकी आत्मा तक उसका असर पहुंच जाए। यह है सेक्स करने का मकसद। और अगर आप अपने पार्टनर की ये तृप्ति करा पाते हैं तो आपने पूर्ण सेक्स किया, आपने पूर्ण तृप्ति दिलाई, आपको पूर्ण शांति मिली, आप दोनों का माइंड रिलैक्स रहेगा और आप दोनों जिंदगी भर एक दूसरे से हमेशा के लिए खुश रहेंगे, खुशहाल वैवाहिक जीवन बिताएंगे। स्त्री के दिलों दिमाग पर आप छा जाएंगे। और अगर आप ये नहीं कर पाते, टाइम आप जितना मर्जी लगा लो, कोई फायदा नहीं। तो सेक्स करने का राइट टाइम क्या है? राइट टाइम है आपके पार्टनर का पूरी तरह से संतुष्ट होना। अब जैसे मैं आपको ये पूछूं कि आप मुझे ये बताओ खाना कितना खाना चाहिए, दो रोटी, तीन रोटी, पांच रोटी, दस रोटी या बारह रोटी, तो आप क्या कहेंगे? जितनी भूख उतनी रोटी। तो टाइम कितना? जितनी भूख उतना टाइम, जितने आपके पार्टनर की भूख उतना टाइम। मर्द तो अपने आप को हैंड प्रैक्टिस से भी संतुष्ट कर लेता है, वो तो दो मिनट में भी संतुष्ट हो जाता है। फिर वो ये सोचता है कि यार जब मैं संतुष्ट हो गया तो मेरी बीवी का क्या है, औरतों को क्या फ़र्क पड़ता है, औरत की संतुष्टि से मैंने क्या लेना, मेरा तो काम हो गया ना। तब वो अपनी बीवी के नज़र से गिर जाता है, क्योंकि वो खुद तो खुश हो गया लेकिन उसकी तृप्ति का क्या। जब वो खुश नहीं होगी तो क्या आप पूर्ण मर्द हो, पूरे मर्द हो? तो पहले आप संभोग का मतलब समझें। संभोग जहां दोनों संतुष्ट होंगे, और अगर आप दोनों को संतुष्टि मिलती है तो आपका सेक्स सफल है, अन्यथा असफल है। तो सेक्स करने में कितना टाइम लगना चाहिए? जितने से दोनों की तृप्ति हो जाए।